हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका paper hacker की यूट्यूब चैनल में। आज हम शुरू करने जा रहे हैं बीए फर्स्ट ईयर का जो सेकंड सेमेस्टर है उसका हिंदी का आपका पेपर। ठीक है, सेकंड यूनिट हम आज आपको कराएंगे। तो सेकंड यूनिट में किससे संबंधित है आपकी कार्यालय हिंदी में प्रयुक्त परिभाषिक शब्दावली। ठीक है, कार्यालय जो हिंदी में जो शब्दावली यूज होती है उससे संबंधित ये आपकी यूनिट सेकंड है। तो इसको हम डिस्कस करने वाले हैं बहुविकल्पीय प्रश्नों के माध्यम से। ठीक है, यहाँ पर हमने बहुत ही छठे हुए प्रश्न आपके रखे हुए हैं जिसके थ्रू आपकी पूरी यूनिट जो है कंप्लीट होने वाली है। ठीक है, तो यूनिट सेकंड को ध्यान से देखेंगे और प्रत्येक प्रश्न को आप ध्यान से यहाँ पर देखते हुए चलेंगे। तो पहला प्रश्न आपका क्या कह रहा है, देखो, भाषा की सबसे छोटी सार्थक और स्वतंत्र इकाई क्या होती है। यहाँ पर हमें बताना है कि भाषा की सबसे छोटी सार्थक जिसका अर्थ होता है। ठीक है, तो सबसे छोटी सार्थक इकाई क्या हो जाएगी, एक शब्द। ठीक है, एक शब्द, अक्षर नहीं होगा। ठीक है, जो अक्षर होता है वो आ आ इ, ई, इनका सार्थक अर्थ नहीं होता है। अर्थ किसका होता है, शब्द का, जैसे राम श्याम। ठीक है, तो उस प्रकार से। तो पहला प्रश्न हमारा क्या हो जाएगा, <clears throat> सा आंसर बिल्कुल इसका सही हो जाएगा। ऐसे ही दूसरा प्रश्न क्या कह रहा है, देखो, दूसरा प्रश्न कह रहा है कि परिभाषिक शब्द वह होता है जिसका प्रयोग किसी विशेष अर्थ में संकेत रूप से होता है। ये कथन किसका है, ये किसने कहा है, आपको ये बताना है। तो डॉक्टर रघुवीर ने, गोपाल शर्मा ने, भोलेनाथ तिवारी ने या सूरजभान सिंह ने। तो ये कथन आपका किसका है, ये कथन है आपका डॉक्टर रघुवीर का। ठीक है, ये चीज किसने कही थी, डॉक्टर रघुवीर ने ये चीज कही थी। ऐसे ही वो कह रहा है कि परिभाषिक शब्द कैसा होना चाहिए। ठीक है, परिभाषिक शब्द जो है वो कैसा होना चाहिए, अल्पाक्षर होना चाहिए, सुविधाजनक होना चाहिए या प्रयोगात्मक होना चाहिए। तो जो परिभाषिक शब्द है वो वास्तव में अल्पाक्षर, सुविधाजनक और प्रयोगात्मक तीनों होना चाहिए। ठीक है, तो the option हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर यहाँ से हो जाएगा। नेक्स्ट अपना अगला प्रश्न वो कह रहा है कि परिभाषिक जो शब्दों में अर्थ निर्भर होता है, परिभाषिक शब्दों में अर्थ किस पर निर्भर होता है, ये आपको यहाँ बताना है। ठीक है, तो अभिधा पर, लक्षणा पर, व्यंजना पर या इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर हमें बताना क्या है कि परिभाषिक शब्दों में अर्थ किस पर निर्भर करता है। ठीक है, तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अभिधा। ठीक है, अभिधा पर जो है परिभाषिक शब्दों में अर्थ निर्भर करता है। ऐसे ही अगला प्रश्न कह रहा है जो शब्द सामान्य एवं परिभाषिक दोनों रूपों में प्रयुक्त होते हैं वे क्या कहलाते हैं। ठीक है, जो शब्द सामान्य एवं परिभाषिक दोनों रूपों में प्रयुक्त होते हैं वो क्या कहलाते हैं, <clears throat> वो कहलाते हैं आपके अर्ध परिभाषिक शब्द। क्या कहलाते हैं वो, अर्ध परिभाषिक शब्द वो कहलाते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
वो कह रहा है कि पारिभाषिक शब्दावली की आवश्यकता होती है, यानी कि हमें यह बताना है कि पारिभाषिक शब्दावली की आवश्यकता क्यों होती है। ठीक है, ऑप्शन है हमारे केवल उच्च शिक्षा के लिए, या केवल सरकारी काम करने के लिए, या शिक्षा और सरकारी काम दोनों के लिए, या जनता के लिए। तो अब आपको पता है जो पारिभाषिक शब्दावली होती है वो दोनों में काम आती है, चाहे वो शिक्षा हो चाहे सरकारी काम हो। ठीक है, तो आपका डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आपका क्या कह रहा है वो कि पारिभाषिक शब्दावली के निर्माण का अधिकार है। ठीक है, पारिभाषिक जो शब्दावली होती है उसका निर्माण कौन करता है? क्या कोई व्यक्ति कर सकता है, या संस्था कर सकती है, या जो है कोई विश्वविद्यालय करता है, या केंद्रीय सरकार करती है। तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा केंद्रीय सरकार, क्योंकि पारिभाषिक जो शब्दावली होती है उसका निर्माण सिर्फ केंद्र सरकार कर सकती है। ठीक है, केंद्र सरकार को ये अधिकार है निर्माण करने का। ऐसे ही वो कह रहा है, ऐसे ही आपसे पूछा है कि पारिभाषिक शब्दावली क्या होती है। ठीक है, पारिभाषिक शब्दावली यहाँ पर पूछी है कि क्या होती है। यहाँ पर आपके ऑप्शन दिए गए हैं, शब्दकोश में संग्रहित शब्द, पारिभाषिक शब्दों का संग्रह, सुनिश्चित अर्थों में प्रयुक्त होने वाले शब्द, या दो अर्थों वाले शब्द। यहाँ पर क्या कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा? यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्या कह रहा है? सुनिश्चित अर्थों में प्रयुक्त होने वाले शब्द, जिनके एक निश्चित अर्थ होता है। ठीक है, जिनका एक निश्चित अर्थ होता है वही क्या कहलाते हैं? पारिभाषिक शब्दावली कहलाते हैं। 9 नंबर क्वेश्चन आपका कह रहा है कि पारिभाषिक शब्दावली आयोग में शब्दों को भी स्वीकृत माना गया है। ठीक है, माना है। पारिभाषिक शब्दावली में कौन से शब्दों को भी स्वीकृत माना है? ठीक है, तो एक मूल शब्द जो है उन्हें तो स्वीकृत माना ही है, तो पाली है, प्राकृत है, संकेत है, संकर है, इनमें से किसको भी, ये कह रहा है किसको भी स्वीकृत माना है। तो संकर को भी इन्होंने क्या माना है? स्वीकृत माना है। संकर शब्द जो होते हैं जो है मिलकर बने होते हैं, जैसे दो भाषाओं से मिलकर शब्द बने हुए हैं तो उन्हें क्या कहते हैं? संकर शब्द कहते हैं। तो इन्होंने क्या माना है? संकर शब्द को भी स्वीकृत माना है। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता पारिभाषिक शब्दावली की नहीं है? यहाँ आपको बताना है पारिभाषिक जो शब्दावली होती है उसकी क्या विशेषता नहीं है। तो हमें बताए उसका क्या होता है, एक निश्चित अर्थ होता है। पारिभाषिक शब्दावली का क्या होता है? एक निश्चित अर्थ होता है। तो वहीं से हम आइडिया लगा सकते हैं कि ये इसका क्या है, इसकी बहुअर्थकता नहीं हो सकती, यानी कि एक पारिभाषिक शब्द का बहु अर्थ नहीं हो सकते, यानी कि कई अर्थ नहीं हो सकते। बाकी स्पष्टता इनमें होती है, उर्वरता होती है और अन्यता भी होती है। ठीक है, तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका कह रहा है कि परिभाषिक जो शब्दावली है इसके निर्माण से संबंधित शुद्धतावादी विचारधारा के प्रवर्तक कौन थे। ठीक है, आपको बताना है कि परिभाषिक शब्दावली के निर्माण से संबंधित शुद्धतावादी विचारधारा के प्रवर्तक कौन थे। तो जो डॉक्टर रघुवीर थे आपके, वो कौन थे? सब परिभाषिक शब्दावली के निर्माण के से संबंधित शुद्धतावादी विचारधारा के प्रवर्तक थे। और पंडित सुंदरलाल, गोपाल शर्मा और जाफर हसन, ये क्या हो जाएंगे आपके? गलत आंसर हो जाएंगे। ठीक है, गलत आंसर क्या हो जाएंगे? पंडित डॉक्टर जाफर हसन, सुंदरलाल और गोपाल शर्मा, ये क्या हो जाएंगे आपके? गलत आंसर हो जाएंगे। ऐसे ही वो कह रहा है कि अपनी परिभाषिक शब्दावली के निर्माण में शब्द लिया जाता है। ठीक है, परिभाषिक जो शब्दावली है उसके निर्माण में शब्द कहाँ से लिए जाते हैं हमें बताना है। अंग्रेजी भाषा से लिए जाते हैं या संस्कृत भाषा से लिए जाते हैं, या संस्कृत और अंग्रेजी दोनों भाषाओं से लिए जाते हैं, या फिर संस्कृत, हिंदी और भारत की प्रमुख प्रादेशिक यानी कि जो प्रदेशों में भाषाएं हैं, प्रमुख भाषाएं हैं और अंतर्राष्ट्रीय भाषाएं हैं, उनसे लिए जाते हैं। तो सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? संस्कृत से, हिंदी से और भारत की प्रमुख प्रादेशिक जो भाषाएं होती हैं उनसे लिए जाते हैं। ठीक है, तो जो पारिभाषिक शब्द होते हैं, पारिभाषिक शब्दावली होती है, वो कहाँ से ली जाती है? संस्कृत, हिंदी, भारत की प्रमुख प्रादेशिक भाषाओं से ली जाती है। ठीक है, तो हमारा डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से? बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर यहाँ से हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है वो कि परिभाषिक शब्दावली की आवश्यकता हुई है, क्यों हुई है, ये हमें बताना है कि परिभाषिक जो शब्दावली थी इसकी आवश्यकता क्यों हुई थी। तो यहाँ से आपके कह रहा है कि तकनीकी विषयों की शिक्षा के लिए, जो टेक्निकल विषय हैं उनकी शिक्षा के लिए, या सरकारी काम में एकरूपता बनाए रखने के लिए, यानी कि कहीं भी कोई सरकारी काम हो रहा है तो उनमें एक ही शब्दावली यूज हो, ठीक है, इस चीज के लिए, या एक समान अधिकारी शब्दावली का प्रयोग निश्चित करने के लिए तथा अपनी भाषा के प्रयोग के लिए। यहाँ पर हमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, तीनों ऑप्शन आपके बिल्कुल सही है। ठीक है, तीनों ऑप्शन आपके बिल्कुल सही है, यानी कि हम डी ऑप्शन को चुनेंगे यहाँ पर, यानी कि उपरोक्त सभी ठीक है। ठीक है, उपयुक्त सभी ठीक है। ऐसे ही नेक्स्ट प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि परिभाषिक विधि के शब्दावली तैयार करने वाली संस्था का नाम क्या है। ठीक है, परिभाषिक विधि शब्दावली जो तैयार करता है उसका नाम क्या है? <clears throat> तो उसका नाम क्या, सर्वोच्च न्यायालय तैयार करता है, या बार काउंसिल तैयार करता है आपका, या विधायी आयोग करता है, या वैज्ञानिक और तकनीकी शब्दावली का स्थायी आयोग तैयार करता है। तो वो कह रहा है विधि शब्दावली। ठीक है, यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि विधि शब्दावली उसने पूछा है, तो अगर विधि शब्दावली कहेगा तो विधायी आयोग, और खाली शब्दावली कहेगा, ठीक है, खाली क्या कहेगा, कार्यालयी शब्दावली, तो केंद्रीय आयोग। ठीक है, केंद्र। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका प्रश्न पूछ रहा है कि परिभाषिक शब्दावली के स्रोत हैं, परिभाषिक शब्दावली के स्रोत क्या क्या है, ठीक है। तो कितने स्रोत है, 1 है, 3 है, 4 है या 10 है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो सही आंसर बताना है वो बताना है कि 4 स्रोत होते हैं। परिभाषिक शब्दावली के कितने स्रोत होते हैं? 4 स्रोत होते हैं आपके। और ये तैयार करने वाली संस्था अभी मैंने बताई थी क्या है, वैज्ञानिक और तकनीकी शब्दावली का स्थायी जो आयोग होता है वो क्या तैयार करता है? परिभाषिक शब्दावली तैयार करता है, ठीक है। परिभाषिक शब्दावली कौन तैयार करता है? वैज्ञानिक और तकनीकी शब्दावली का स्थायी आयोग। और अगर कार्यालयी शब्दावली कहेगा तो केंद्र, ठीक है, केंद्र के द्वारा तैयार की जाती है। ऐसे ही परिभाषिक शब्दावली बनाने का जो काम है वो व्यक्तिगत तौर पर सर्वप्रथम आरंभ करने वाले व्यक्ति कौन थे, ठीक है। तो इस क्षेत्र में सबसे ज्यादा योगदान किसने दिया है परिभाषिक शब्दावली के क्षेत्र में? डॉक्टर रघुवीर ने सबसे ज्यादा योगदान दिया है। तो यहाँ पर आपको कोई भी ऑप्शन दिखेगा परिभाषिक शब्दावली के बारे में, ठीक है, तो ज्यादातर उसका आंसर डॉक्टर रघुवीर जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर, यानी कि डॉक्टर रघुवीर ने परिभाषिक शब्दावली में सबसे ज्यादा योगदान आपका दिया है। ऐसे ही वो पूछ रहा है कि एडवोकेट जनरल जो होते हैं, ठीक है, एडवोकेट जो जनरल होते हैं उन्हें अंग्रेजी में क्या कहा गया है, ठीक है, उन्हें अंग्रेजी में क्या कहा जाता है? अटॉर्नी जनरल, ठीक है, सॉरी एडवोकेट जनरल को। तो एडवोकेट जो जनरल होता है राज्य में कौन होता है? राज्य में जो एडवोकेट जनरल होता है उसको कहते हैं महाअधिवक्ता, ठीक है, महाअधिवक्ता कहते हैं इसे, ठीक है। एक ये कौन होते हैं? एक प्रकार के वकील होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अटॉर्नी जनरल भी पूछा है उसने। अटॉर्नी जनरल जो होता है वो जो है सरकार का वकील होता है, तो उसे क्या कहते हैं? महान्यायवादी, ठीक है, महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल को कहते हैं। ऐसे ही यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि एम्बेसडर, एम्बेसडर कौन होता है? एम्बेसडर होते हैं हमारे राजदूत, ठीक है। एम्बेसडर कौन होते हैं? हमारे राजदूत होते हैं। तो एम्बेसडर को हिंदी में क्या कहते हैं? राजदूत कहते हैं, ठीक है। एम्बेसडर को हिंदी में राजदूत कहा जाता है। राजदूत वो होते हैं जो हमारे देश से किसी दूसरे देश में कार्य के लिए, किसी कार्य के लिए जो है जाते हैं, ठीक है, हमारे देश का संदेश लेकर जाते हैं। और मीडियम वेव अगर पूछता है, मीडियम मतलब मध्य और वेव मतलब होता है तरंग, मीडियम मतलब मध्य और वेव मीन्स होता है तरंग। तो मध्य की जो तरंग होती है उसे क्या कहेंगे? मध्य की तरंग को क्या कहेंगे? मीडियम वेव, ठीक है। मीडियम वेव किसे कहते हैं? मध्य की तरंग को मीडियम वेव कहते हैं। एक एक अक्षर को आप अलग अलग निकालेंगे तो इसका अर्थ आप आराम से निकाल पाएंगे, ठीक है, इसका अर्थ बड़े आराम से आप निकाल लेंगे। अब नेक्स्ट प्रश्न पूछ रहा है कि क्वेरी मार्क, क्वेरी मार्क क्या होता है, ठीक है। इसमें निष्पादन होता है, आशय होता है, संदेह चिन्ह होता है या समुद्री कक्ष होता है, ठीक है। तो जो क्वेरी मतलब, क्वेरी का मतलब क्या होता है? संदेह, और मार्क मतलब क्या होता है? चिन्ह, ठीक है। तो संदेह चिन्ह क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ से, ठीक है।
क्वेरी मीन्स क्या हो गया आपका संदेह, और मार्क मीन्स हो गया चिन्ह, ठीक है। तो यहाँ से आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। <clears throat> Next प्रश्न वो कह रहा है एजेंट। एजेंट कौन होते हैं, एजेंट को क्या कहते हैं हिंदी में, ठीक है, ये आपको बताना है। विधेयक कहते हैं, अधिवक्ता कहते हैं, अभिकर्ता कहते हैं, प्रशिक्षु कहते हैं। तो जो एजेंट होता है वो होता है अभिकर्ता, ठीक है, अभिकर्ता एजेंट होता है, ठीक है। एजेंट कौन होता है, अभिकर्ता होता है। तो यहाँ पर जो है नेक्स्ट प्रश्न आपका क्या कह रहा है, एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट क्या कह रहा है वो, एक्सपोर्ट के लिए वो पूछ रहा है, ठीक है। तो एक्सपोर्ट क्या होता है, एक्सपोर्ट मानी क्या होता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट आपने सुना होगा, इंपोर्ट मानी लाना, ठीक है, आयात करना, और एक्सपोर्ट मतलब क्या होता है, एक्सपोर्ट मतलब होता है निर्यात करना, यानी कि किसी चीज का अपने देश से बाहर ले जाना, उसे क्या कहेंगे, निर्यात, ठीक है। और आयात मतलब जब हम किसी चीज को अंदर मंगाते हैं तो वो उसे बोलते हैं इंपोर्ट, ठीक है, आयात। <clears throat> ऐसे ही जो आबकारी अधिकारी होता है, ठीक है, आबकारी जो अधिकारी होता है उसे क्या बोलते हैं, जो आबकारी अधिकारी को कहते हैं एक्साइज इंस्पेक्टर, ठीक है। तो आबकारी को क्या बोलेंगे, एक्साइज, ठीक है, एक्साइज किसे बोलेंगे, आबकारी को बोलेंगे। ऐसे जो राजपत्र होता है उसे क्या बोलते हैं हम अंग्रेजी में, राज जो पत्र होता है उसे क्या बोलते हैं अंग्रेजी में, क्या उसे जो है फेयर बोलते हैं, कैश बोलते हैं, या फ्रीज्ड बोलते हैं, गैजेट बोलते हैं। तो जो राजपत्र होता है, ठीक है, उसे बोलते हैं गैजेट, या और जो राजपत्रित अधिकारी होता है उसे बोलते हैं गजेटियर ऑफिसर, ठीक है, ऑफिसर। तो यहाँ पर सी ऑप्शन, डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा, गैजेट। ऐसे यहाँ पर आपसे पूछा है विधानमंडल किसे कहते हैं इंग्लिश में, तो लेजिस्लेचर या लिस्ट या ग्रॉस या हेड। तो जो लेजिस्लेचर होता है उसे क्या बोलते हैं, विधानमंडल बोलते हैं, ठीक है, लेजिस्लेचर को विधानमंडल भी बोलते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न आपसे पूछा है न्यायाधीश को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, ठीक है, न्यायाधीश जो होता है उसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं, तो जो न्यायाधीश होता है उसे बोलते हैं मजिस्ट्रेट, ठीक है, न्यायाधीश को कौन क्या बोलते हैं, मजिस्ट्रेट यहाँ से बोलते हैं, ठीक है। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हमारा जो राष्ट्रीय गान है, ठीक है, ये कह रहा है राष्ट्रीय गान जो होता है उसे क्या बोलेंगे इंग्लिश में बताइए, राष्ट्रीय गान को नेशनल, राष्ट्रीय से क्या हो गया नेशनल, और गान से हो गया एंथम, ठीक है, तो नेशनल एंथम क्या बोलेंगे उसे हिंदी में, इंग्लिश में बोलेंगे। ऐसे ही राजस्व जो होता है, राजस्व का मतलब रेवेन्यू, यानी कि राजस्व जो निकालते हैं, ठीक है, किसानों से और उनसे, राजस्व का मतलब होता है एक प्रकार का टैक्स, ठीक है, एक प्रकार का कर, ठीक है, भूमि कर जो लगाया जाता है तो उसे जो बोलते हैं वो बोलते हैं रेवेन्यू, ठीक है, रेवेन्यू, रेवेन्यू उसे बोलते हैं, ठीक है। रेवेन्यू ऑफिसर कौन होता है, रेवेन्यू ऑफिसर कौन होता है? कानून को, ठीक है, कानून को कौन होता है? रेवेन्यू ऑफिसर होते हैं। और भी कई जो है रेवेन्यू ऑफिसर होते हैं, कानून को, लेखपाल वगैरह, ये सब कौन होते हैं? रेवेन्यू कलेक्ट करने वाले होते हैं। ऐसे ही यहाँ पर शपथ को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है, हमें बताना है यहाँ पर कि शपथ को इंग्लिश में क्या बोलते हैं। तो शपथ जो होती है उसे बोलते हैं ओथ। ओथ मीन्स क्या हो गया? ओथ मीन्स हो गया आपका शपथ, ठीक है। ओथ मीन्स क्या हो गया आपका? शपथ हो गया, ठीक है। ओथ जो होती है उसे क्या बोलते हैं इंग्लिश में? वो शपथ को क्या बोलते हैं इंग्लिश में? ओथ, ठीक है। और रूरल सिग्नेचर रिएक्शन, ये सब चीज क्या है? गलत है यहाँ पर। तो नेक्स्ट प्रश्न आपका क्या कह रहा है, जो क्षेत्र होता है, क्षेत्र को इंग्लिश में क्या बोलते हैं आपको बताना है क्षेत्र को, ठीक है। तो क्षेत्र जो होता है उसे बोलते हैं हमारा क्षेत्र या हमारा रीजन, ठीक है, हमारा our reason, our क्षेत्र, हमारा क्षेत्र, ठीक है, our reason. ऐसे ही परिभाषिक शब्दावली में बंधन रहता है। परिभाषिक जो शब्दावली रहती है उसमें किसका बंधन रहता है? उसमें वो पूरी जो डिपेंड करती है वो किस पर डिपेंड करती है? शब्दों पर ही तो डिपेंड करेगी। परिभाषिक शब्दावली जो होती है वो किस पर डिपेंड करेगी? शब्दों पर। तो यहाँ पर दिया व्याकरण, भाषा, रूप, शब्द, तो बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट आंसर यहाँ से हो जाएगा, ठीक है। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट आंसर यहाँ से हो जाएगा। हाँ, तो यहाँ पर हम कर रहे थे 33 नंबर क्वेश्चन हम कर चुके थे, ठीक है। हम अगला क्वेश्चन क्या है, 34 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि परिभाषिक शब्द का अर्थ होना चाहिए। परिभाषिक जो शब्द है उसका अर्थ कैसा होना चाहिए? निश्चित होना चाहिए या अनिश्चित होना चाहिए या अस्पष्ट होना चाहिए या उपर्युक्त सभी होना चाहिए। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा बताइए। यहाँ पर जो आपका आंसर हो जाएगा, जैसे परिभाषिक जो शब्द है वो इसीलिए बनाया जाता है कि उसका अर्थ क्या हो, निश्चित हो, ठीक है, उसका अर्थ क्या हो, निश्चित हो, इसलिए हमारा ए ऑप्शन हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर, ठीक है, ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। ऐसे ही परिभाषिक शब्द में जो पाया जाता है, ये बताना है परिभाषिक शब्द में क्या पाया जाता है। अर्थ का विस्तार होता है, अर्थ संकुचित हो जाता है या संकुचित छोटा अर्थ हो जाता है, या कह रहा है कि निश्चित एक अर्थ होता है उसका या अनिश्चित अर्थ होता है, ठीक है। तो इसको एक बार में समझ लीजिए कि प्राकृतिक जो शब्द होता है उसका अर्थ निश्चित होगा, स्पष्ट होगा, ठीक है, और क्या होगा, स्पष्ट होगा और एक निश्चित होगा, ठीक है। तो निश्चित अर्थ उसका होता है, ठीक है, निश्चित अर्थ आपका होता है उसका। ऐसा ही नेक्स्ट आपका प्रश्न कह रहा है कि परिभाषिक जो शब्दावली होती है, ठीक है, उसका निर्माण का रूप क्या होता है, निर्माण जो होता है उसका रूप कैसा होता है। तो उपसर्ग भी होते हैं उसमें, संधि या प्रत्यय, इन तीनों चीजों का सम्मिलन होता है उसमें, ठीक है। तो उसमें क्या हो, सब चीज हो सकती है, उपसर्ग भी हो सकता है, प्रत्यय भी हो सकता है, संधि भी हो सकती है, ये चीज निर्भर नहीं करती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे आप, चारों चीजें जो है सम्मिलित हो सकती हैं उसमें और उसी से मिलकर बनेगा, ठीक है, उसी से मिलकर बनता है। तो यहाँ पर चारों चीजें आपको बता देनी है। नेक्स्ट प्रश्न आपका क्या कह रहा है कि परिभाषिक शब्द उच्चारण की दृष्टि से होना चाहिए, कैसा होना चाहिए ये बता रहा है आपका।
ठीक है। तो सरल होना चाहिए, सुबोध होना चाहिए। तो वास्तविकता है अगर <clears throat> जो शब्द होगा वो सरल और सुबोध तो होना ही चाहिए, यानी कि दोनों बातें हमारी बिल्कुल ठीक यहाँ पर हैं। ऐसे ही परिभाषिक शब्द के अर्थ के संबंध में गलत क्या है ये यहाँ पर बताना है। तो मैंने आपको बताया था कि अस्पष्ट नहीं होना चाहिए, उसका अर्थ कैसा नहीं होना चाहिए, स्पष्ट हो, सुबोध हो, सुनिश्चित हो, लेकिन अस्पष्ट ना हो। अस्पष्ट अर्थ होगा तो हमें जो है शब्द में जो है समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो अस्पष्ट उसका अर्थ नहीं होना चाहिए। ऐसे ही यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन परिभाषिक शब्दावली का अभिलक्षण नहीं है। यहाँ पर परिभाषिक जो शब्दावली है उसका अभिलक्षण या लक्षण जो है कौन सा नहीं है। तो मैंने यही बताया था कि आपको जो बताया था उसी से देखो, परिभाषिक शब्दों के पर्याय नहीं होते, हो सकते हैं, ये चीज़ कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। परिभाषिक शब्द यथासंभव बड़ा हो, ये चीज़ कोई बात नहीं हुई कि परिभाषिक शब्द बड़ा हो या छोटा हो, ये चीज़ निर्भर नहीं करती है, ठीक है। तो बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ये बड़ा हो या छोटा हो ये कोई मायने नहीं रखता, उसका एक सुनिश्चित अर्थ हो, चाहे वो बड़ा हो या छोटा होना चाहिए, ठीक है। अर्थ का सुनिश्चित अर्थ हो, इसमें अति व्याधि दोष नहीं होता है, ठीक है, दोष भी उसमें नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका कह रहा है कि परिभाषिक शब्द होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, अल्प अक्षर, छोटा अक्षर होना चाहिए, ज़्यादातर कोशिश करें छोटा अक्षर हो, सुविधाजनक हो और प्रयोगात्मक, यानी कि बोलने में दिक्कत ना हो। यानी कि तीनों ऑप्शन हमारे बिल्कुल यहाँ पर सही बैठ रहे हैं, ठीक है, तीनों ऑप्शन हमारे बिल्कुल यहाँ पर सही बैठ रहे हैं। तो परिभाषिक शब्दावली की कौन सी पद्धति है ये आपको बताना है। परिभाषिक शब्दावली की एक पद्धति कौन सी है, अनुकूलन है, ग्राह्यता है, या संचयन है, या विस्तारण है। तो संचयन क्या होता है, संचयन जो होती है वो इसकी जो है <clears throat> पद्धति होती है। संचयन एक परिभाषिक शब्दावली की पद्धति होती है। केंद्रीय दिल्ली निदेशालय, ठीक है, नई दिल्ली का स्थापना वर्ष यहाँ पर यह बताना है। केंद्रीय दिल्ली हिंदी निदेशालय का जो है नई दिल्ली में जो है केंद्रीय हिंदी निदेशालय नई दिल्ली, केंद्रीय हिंदी निदेशालय नई दिल्ली का स्थापना वर्ष आपको बताना है। तो 1950 में कब हुई थी इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है, 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। यहाँ पर कह रहा है कि वैज्ञानिक और तकनीकी शब्दावली आयोग जो है उसकी स्थापना कब हुई थी। तो आपको बताना है कि वैज्ञानिक और तकनीकी शब्दावली जो होती है उसकी स्थापना हुई थी 1961 में। यानी कि केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना 1950 में हुई थी और केंद्रीय वैज्ञानिक और तकनीकी शब्दावली की 1961 में हुई थी, ठीक है, 1961 में हुई थी। जो पारिवारिक शब्दावली है उसका बुनियादी सिद्धांत क्या है ये बताना है आपको। जो पारिवारिक शब्दावली है इसका बुनियादी यानी कि ये किस पर निर्भर करती है, ठीक है। तो इसकी सबसे बुनियादी जो है सिद्धांत है वो है इसकी उपयोगिता, ठीक है। इसकी उपयोगिता जो होती है इसकी जो है वो बहुत ही बुनियादी सिद्धांत है। ऐसे विनम्रता क्या है, सहजता कहा है, लचीलापन, तो ये सब क्या है, अलग फैक्टर है, लेकिन बुनियादी फैक्टर क्या हो जाएगा आपका? उपयोगिता हो जाएगी। ऐसी परिभाषिक शब्दावली में जो अनिवार्य है वो क्या है? क्या एकरूपता है, बोधगम्यता है, सरलता है, ये तीनों चीजें हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि एकरूपता, बोधगम्यता या सरलता, तो ये तीनों चीजें होनी चाहिए। क्या, किसमें? परिभाषिक शब्दावली में ये तीनों चीजें होनी चाहिए, ठीक है। वो कह रहा है कि एजेंसी को हिंदी में क्या लिखेंगे? एजेंसी जो होती है उसको हिंदी में क्या कहते हैं, ठीक है। एजेंसी को हिंदी में क्या कहते हैं? तो यहाँ पर जो अभिकरण होता है, ठीक है, अभिकरण क्या होता है? अभिकरण को हिंदी में, अभिकरण को, एजेंसी को हिंदी में अभिकरण और अभिकरण को इंग्लिश में एजेंसी कहते हैं, ठीक है। अभिकरण को इंग्लिश में क्या कहेंगे? एजेंसी कहेंगे, ठीक है। ऐसे ही जो एक्सिस होता है, एक्सिस, एक्सिस का मतलब क्या होता है? पृथ्वी की एक्सिस, ठीक है। तो एक्सिस का क्या बताना है आपको? हिंदी रूपांतर बताना है, ठीक है। इन चार ऑप्शन में से आप बताइए कि एक्सिस का हिंदी रूपांतरण क्या हो जाएगा। तो एक्सिस का जो हिंदी रूपांतरण हो जाएगा वो हो जाएगा, जैसे पृथ्वी की एक क्या होती है? अक्ष होती है, अक्ष, ठीक है। पृथ्वी की एक अक्ष होती है, उसे क्या बोलते हैं? पृथ्वी की एक्सिस, ठीक है। तो यहाँ पर वृत्त, धुरी, आयत दिया गया है, अक्ष आपका सही आंसर हो जाएगा। अक्ष आपका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। जो माइनर है, ठीक है, माइनर को क्या कहते हैं? माइनर मीन्स क्या होता है? माइनर मीन्स क्या होता है? क्या अल्पायु होता है, अवयस्क होता है, मामूली या नाबालिग? तो माइनर मीन्स होता है अल्प, यानी कि छोटा या मामूली, ठीक है, छोटी चीज, अल्प आयु लगा है इसमें, ठीक है। अगर ये अल्प आयु नहीं होता, अल्प होता तो ये भी सही हो जाता। तो मामूली यहाँ पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब वो कह रहा है कि प्रशासनिक शब्द सर्कुलर का हिंदी रूपांतरण है, ठीक है। जो प्रशासनिक शब्द सर्कुलर, सर्कुलर का हिंदी रूपांतरण आपको बताना है, ठीक है। सर्कुलर का क्या बताना है? हिंदी रूपांतरण आपको बताना है यहाँ पर। तो सर्कुलर मीन्स होता है परिपत्र, सर्कुलर मीन्स क्या होता है? परिपत्र होता है आपका, ठीक है। एफिडेविट का, एफिडेविट किसे कहते हैं? क्या जमानत पत्र को, प्रार्थना पत्र को, आवेदन पत्र को या शपथ पत्र को, ठीक है। तो इन चारों ऑप्शन में से आपको बताना है कौन सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो शपथ पत्र क्या किसको कहते हैं? एफिडेविट को क्या कहते हैं? शपथ पत्र बनवा लाइए। जब भी आपसे कहा जाता है किसी नौकरी में तो वो कहते हैं कि आप एफिडेविट बनवा लाइए, उसका मतलब होता है शपथ पत्र आपको बनवाना है, ठीक है, शपथ पत्र आपको बनवाना है। ऐसे ही वित्त किस अंग्रेजी शब्द का हिंदी रूपांतरण है? वित्त किसे कहते हैं? वित्त किसे कहते हैं, ठीक है। तो वित्त को इंग्लिश में क्या कहते हैं? फंड कहते हैं, फाइनेंस कहते हैं, मनी कहते हैं या क्रेडिट कहते हैं, ठीक है। जो वित्त होता है उसे इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आपको बताना है। तो जो फाइनेंस होता है, फाइनेंस मीन्स वित्त, ठीक है, फाइनेंस मीन्स वित्त होता है आपका।
इन्वेस्टमेंट, किसी कंपनी में जैसे मैंने इन्वेस्ट किया तो इन्वेस्टमेंट को क्या कहेंगे? निवेश, बचत, संग्रह, ऋण। तो किसी कंपनी में इन्वेस्ट करना यानी कि निवेश करना, ठीक है, निवेश करना। <clears throat> ऐसे ही न्यूट्रिशन, जैसे हमारे शरीर के लिए न्यूट्रिशंस की आवश्यकता होती है, तो न्यूट्रिशन क्या होते हैं शरीर के लिए? तंत्रिका की, पौष्टिक की, नाड़ी की या पोषण की। तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही आंसर कह रहा है कि पोषण की आवश्यकता होती है, न्यूट्रिशन की आवश्यकता होती है। डॉक्टर कहते हैं कि न्यूट्रिशन की आवश्यकता है आपके शरीर के लिए, तो उसी को क्या कहते हैं? पोषण की आवश्यकता है, ठीक है, पोषण की आपके लिए आवश्यकता है। ऐसे ही डिवीजन, डिवीजन का मतलब क्या होता है? जैसे किसी भी विभाग को कई डिवीजन में डिवाइड किया जाता है, तो उन्हें क्या कहेंगे? उन्हें कहेंगे क्या? भाग कहेंगे, विभाग कहेंगे। विभाग को विभाजित किया जाता है, तो विभाग को विभाजित करेंगे तो क्या कहेंगे? प्रभाग, ठीक है, उसे क्या कहेंगे? प्रभाग कहेंगे। ऐसे ही अकाउंट जो होता है, ठीक है, अकाउंट को खाता कहते हैं क्या? नहीं, अकाउंट मीन्स होता है आपका खाता, लेखा वही, पेशगी या लेखा। तो लेखा जो होता है उसे क्या कहते हैं? अकाउंट कहते हैं, ठीक है, लेखा को क्या कहते हैं? अकाउंट आपका कहा जाता है। अब वो कह रहा है एक्टिंग को हिंदी में क्या कहते हैं? एक्टिंग, ठीक है, एक्टिंग मीन्स होता है हिंदी में क्या? अभिनेता होता है या कार्य होता है या कार्यकारी होता है या इनमें से कोई नहीं। तो जो एक्टिंग मीन्स होता है वो होता है कार्यकारी, ठीक है, एक्टिंग मीन्स क्या होता है आपका? कार्यकारी होता है। ये देखो एसोसिएशन का परिभाषिक अर्थ है, एसोसिएशन का परिभाषिक अर्थ क्या है ये आपको बताना है। तो एसोसिएशन हम किसे कहते हैं? एसोसिएशन कोई भी एसोसिएशन होती है यानी कि परिषद, सभा, संघ या संस्था। तो कोई भी एसोसिएशन में कोई भी संस्था, ठीक है, कोई भी संस्था, संस्था उसे कहते हैं। अब देखो जैसे वैकेंसी निकलती है कि ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है, तो उसको कॉन्ट्रैक्ट को हिंदी में क्या कहते हैं? क्या संपर्क करना, स्थिर रहना, वैचारिक मतभेद होना या संविदा। संविदा ही तो कहते हैं उसे कि संविदा पर वैकेंसी निकली है, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट पर वैकेंसी निकली है। तो ऐसे ही पद, ये डिमोशन का कहा है, ठीक है, डिमोशन का आपको बताना है, डिमोशन का आपको बताना है। आपको पता है डिमोशन हो गया, जैसे कहते हैं किसी पद पर कोई व्यक्ति था उसका क्या हो गया? डिमोशन हो गया। प्रमोशन और डिमोशन, ठीक है, तो प्रमोशन होगा तो पद की उन्नति होगी यानी कि पद बढ़ गया, और डिमोशन होगा तो पद की अवनति होगी, ठीक है। तो पदानवती हिंदी में इसे बोलते हैं, पदानवती, ठीक है, पदानवती इसे हिंदी में बोलते हैं। और ये क्या है? होनोरेरियम, ठीक है, होनोरेरियम मीन्स होता है या सम्मानजनक, प्रतिष्ठित, मानदेय या सम्मान सूचक। तो होनोरेरियम जो होता है उसके लिए क्या कहते हैं? होनोरेरियम के लिए कहते हैं आप मानदेय, ठीक है, होनोरेरियम के लिए क्या कहते हैं? मानदेय हिंदी में कहते हैं। तो यहाँ पर यूनिट सेकेंड जो आपकी सेकंड थी इनको हम 3 पार्ट में डिवाइड करेंगे, ठीक है, 3 पार्ट में इसको हमने डिवाइड किया है जिसमें 60 60 60 आपके क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो ये आपके 60 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। नेक्स्ट 60 प्रश्न की और 2 वीडियो और आपके लिए प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है। तो इसी प्रकार से आप इससे आप जुड़े रहेंगे, ठीक है, धन्यवाद।